सिर्फ जरूरी कामों के लिए ही बाहर निकले दो गस्दूरी और मास्क है जरूरी आपके जेब में थोड़ा बहुत पैसा बचने लगा कि नहीं बचने लगा आपका फाइदा हुआ कि नहीं हुआ नहीं भाईयो मैंनो मेरा मंत्र है न खाता हूं न खाने दूंगा आर इसलिए भाईयो मैंनो मुझे यहां विकास कर रहा है मुझे यहां किसानों को पानी पोचाना है उनकी फसल पर पूरी कीमत मिले इसका प्रवन्द कर रहा है दस लड़कों को जोग दे दिए भाईयों का कितना बड़ा सपना होता है 30-40,000 की नौकरी चाहिए उन्हें नहीं चाहिए आपकी तरह हेलिकॉप्टर प्लेन और संसत भावन का वह बिल्डिंग नहीं चाहिए हमको क्या लगता गौवर्मेंट खुद नहीं कह सकती है हम 12 क्रोड नौकरी दिये हैं अगर गौवर्मेंट कहेगी न अपने पुराना दाटा के हिसाब से हमने 2 क्रोड का वादा किया था अगर किवल ये बात बोल देंगे न तो इससे भयानक डिश्लाइक चला जाएगा कि एक घर में एक सरकारी मोफरी का होना जरूरी था इसलिए लड़का तैयारी कर रहा है कि प्राइवेट वालों का जॉब चला गया जिनकी सरकारी ती कम से कम कुछ तो मिल रहा था लेकिन मैं एक प्रधान ट्रस्टी भी हूँ ये देश की संपती आपकी संपती है उसको लूटने नहीं दिया जाएगा मस्त जोक मरा रहे यह हास रहाल कठ हास ये हमारी चोरी किया हुआ पैसा वापिस आना चाहिए के नहीं आना चाहिए ये काला ध्रन वापिस आना चाहिए ये चोर लूटेरों से एक एक रुपिया वापिस नेना चाहिए इस रुपियों पर जंता का अधिकार है के नहीं है ये रुपिया जंता के काम आना चाहिए अरे एक बार यह जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमान है ना उसने भी हम रुपिय ले आए ना तो भी इंदुस्तान के एक एक गरीबाद में को मुफट में 15-20 लाख रुपय युवी में जाएगा यह जुमला है किसी के एकाउंट में 15 लाख रुपया कभी नहीं जाता वो उनको भी मालूम है और आपको भी मालूम और देशकी जनता को भी मालूम है यह जो काले धर वापिस लाकर गरीबों को फाइदा पहुंचाने की बात है उनकी योजनाय बनती उनके फाइदे के लिए काम होता है इस मध्यम से पैसा जाता है किसी को कैस कभी नहीं दिया जाता वो सबको मालूम है एक भासन देने का एक तरीका है जुमला है माल लड़ाई लड़ रहा हूं आपके लिए हाईयो भानो जादा से जादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई नहीं बताईए क्या कर लेंगे अरे हम तो फकीर आदमी है जोला लेके चल पड़ेंगे जी अर भाईयो भानो ये फकीरी है जिसने मुझे गरीबों के लिए लड़ने की ताकत दी है भाईजा शेमलेस वाट काइंड जोक इस दिस मैने सिरफ देश से पचास दिन मांगे हैं पचास दिन मुझे मुझे मोका दीजिए मेरे भाईयो भाईयो अगर तीस दिसंबर के बाद कोई मेरी कमी रह जायें कोई मेरी गल्ती निकल जायें कोई मेरा गलती रहुदा निकल जायें कि आप जिस चौरा है में मुझे खड़ा करेंगे मैं खड़ा हो करके देश जो सजा करेगा वो सजा भुगतने के लिए तयार है कुछ लेंसेस बात देख जूट परानी सरकार जैसा करना है तो आपने मुझे चून करके बिठाया क्यों है मैं उनके जैसा करूँ आपको मन्जूर है उन्होंने जो किया मैं करू मन्जूर है मुझे देश की अपेक्षा के अनुसार काम करना चाहिए कि ने करना चाहिए तो करना परेशान हो गए हम लोग धाई साल से यह भी परेशान हो गए हम भी परेशान हो गए करो फेर करो ना भ बिचोलियों और ब्रस्चाचारियों की ये सारी बिचोलिया कल्चर को उस पर लगाम लगाई जा रही है अब सरकार और कामगार के बीच सीधा समवाद हो रहा है योजनाओं का सीधा लाप आपके बैंक खाते में जमा हो रहा है आपके इस चोकिदार की यही इमांदारी बिचोलियों और दलालों के हम दर्दों को जड़ाप परेशान कर रही है I'm happy उनकी निंदर राम हो गई है और इसलिए वो जोर जोर से चिला रहे हैं पांच साल से दुकाने बंद पड़ी हैं दलाली बंद हो गई हैं चिला रहे हैं जोर जोर से चिला रहे हैं मोधी हटाओ मोधी हटाओ मोधी हटाओ क्योंकि उनका दाना पानी बंद हो गया है लेकिन आपके आशिरवाद से करोनों लोग अज़ मुझे सुन रहे हैं मैं फिर वाइक बार कहना चाहता हूँ देश के मद्दूरों का, देश के गरीबों का देश की माताओं बेहनों का जो सपने लेकर के बैटे हैं ऐसे युवाओं का मुझे परासिरवाद है बक्वस बक्वस बाईो बेहनों मैं पूछना चाहता हूँ ये विश्वाद गाद है ये विश्वाद गाद करने वालों को सजा दोगे ये विश्वाद कादवालों को उखार के फैक दोगे चुन चुन के साप कर दोगे देशवासियों इस वक्त देश के हर कस्पे हर गाउ हर गली और हल मुहले से एक ही आवाज आ रही है तुम्हें शरम है कुछ? कुछ शरम हया है मुपट हुए होती है मुपट दो जगा से चलती है ऐसे मुपट नहीं चलती एक धम इनोंने वक्त बदल दिया जिजबाद बदल दिये जिन्दगी बदल दी पस कोई लफाज नहीं है मुझे माफ कर दे आप लोग सारे मुझे चुटी दे दे मैं इस दुनिया से चुटी जाता हूँ